हेलो एवरीवन, मैं हूं पिंकी और Pinki ka best kitchen में आप सबका स्वागत है। अगर आप सबको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो देखिए, आज हम मखाने की सेवई बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमने लिया है एक प्लेट मखाना और दो पैकेट हमने सेवई लिया है। तो इधर हमारा कढ़ाई गर्म है, तो इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच घी। और उसके बाद सेवई को हम फ्राई कर लेंगे। हमें सेवई को एकदम मीडियम आंच पर भूंजना है और थोड़ा इसका जब कलर चेंज हो जाएगा उसके बाद हम मखाने डालेंगे इसमें। तो देखिए, हमने सेवई को भूंज लिया है, उसका थोड़ा हल्का कलर चेंज हो गया है तो हमने इसमें मखाना डाल दिए हैं और उसके बाद हम इसे दो मिनट भूंज लेंगे। तो इसे हमने भूंज लिया है। अब हम गैस चूल्हे पर दूध चढ़ा देंगे गर्म होने के लिए और भूंजे हुए मिक्सचर में हम डाल दे रहे हैं नारियल का बुरादा और इसे हम भूंज लेंगे इसी में। हम इसे चूल्हे पर नहीं भूंज रहे हैं, नहीं तो ये जल जाएंगे। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं हो तो ये जो सूखा नारियल होता है उससे भी आप नारियल का बुरादा बना सकते हैं। ऊपर का छिलका हटा दें, उसके बाद मिक्सर जार में पीसकर उसका बुरादा बना लें और फिर डाल सकते हैं, या फिर नहीं भी हो तो उसके बिना भी बना सकते हैं। तो दूध गर्म हो चुका है, अब हम इसमें सेवई और मखाना डाल देंगे। और इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल रहे हैं। आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स, फ्रूट्स डाल सकते हैं।
तो देखिए, दूध में उबाल आ चुका है और इसे हमने तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। अब इसे गैस चूल्हे को हम बंद कर देंगे और उसके बाद हम ढककर इसे उतार देंगे और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए और छोड़ देंगे ऐसे ही ढककर। तो देखिए, इसे ढककर छोड़े हुए पंद्रह मिनट हो चुका है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। तो आप सब देख सकते हैं सेवइयाँ पूरी तरह फूल चुकी हैं, ये कितना गाढ़ा हो चुका है। तो हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। तो देखिए, हमारा मखाने वाली सेवइयाँ बनकर रेडी है। आप सबको कैसा लगा मेरा वीडियो? और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।